अस्सलाम वालेकुम। Let me check कि सारी चीज़ें ठीक तरीके से चल रही हैं, तो फिर हम आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। और आज हमने बात करनी है statement of purpose के ऊपर कि statement of purpose जो है क्या होता है, क्यों ज़रूरी होता है, किस लिए काम आता है और इससे हमें क्या फ़ायदा हो सकता है अगर ये अच्छा डॉक्यूमेंट हमारे पास बना हुआ होता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं हम आज के इस सेशन में डिस्कस करेंगे। तो हम जल्दी से शुरू करेंगे, लेकिन जो है उससे पहले मैं सारी चीज़ें देख लूँ कि लोग जो हैं उन तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है और सही पहुँच रही है, इन डिस्टर्बेंस तो नहीं है। तो फिर मैं साथ साथ जो है आपको शुरू करता हूँ इंशाल्लाह चीज़ें इसके ऊपर कि statement of purpose जो है ये ज़रूरी क्यों होती है आ, और किन लोगों को इसकी ज़्यादा ज़रूरत होती है, कहाँ पे अप्लाई करते वक्त, कौन कौन सी जगहों पे अप्लाई करते वक्त, ये हमने आज के सेशन में हमने डिस्कस करना है। तो statement of purpose जो है हमारे पास एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो हमारे लिए आ, हमसे रिक्वायर किया जा सकता है ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए, फेलोशिप्स के लिए हम जब अप्लाई कर रहे होते हैं पीएचडी पोजीशंस के लिए ना, तो इन प्रोग्राम्स के लिए जो है हमें ये statement of purpose की बड़ी अशद ज़रूरत होती है। लोग आपसे जो है जानना चाहते हैं आपके बारे में कि देखें statement of purpose के अंदर कुछ वो सवालात जो इंटरव्यूअर जो है जो आपसे इंटरव्यू किए बगैर जानना चाहता है, उन सवालात का जवाब आपने statement of purpose के अंदर लिखना होता है। ऐसा नहीं होता कि मैं कोई एक जनरल आर्टिकल लिख दूँ statement of purpose, it's not a general thing, it's specifically related to you. ये आपसे रेलेवेंट है और आपने अपने बारे में बताना है सारा कुछ। कुछ लोग होते हैं वो जनरल चीज़ें कोट कर रहे होते हैं, अपनी फील्ड की जनरल चीज़ें उसके अंदर एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, ऐसा बिल्कुल भी आपने इसके अंदर नहीं करना होता। तो ये हमें चाहिए होता है ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए, फेलोशिप्स के लिए हमें चाहिए होता है, पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो हमसे यूनिवर्सिटीज़ डिमांड करती हैं कि आप अपना statement of purpose जो है वो आपने हमें सबमिट करना है। अब statement of purpose जो है आ, उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं उस पर हम बात करते हैं, लेकिन एक जनरल हम इसकी बात करें ना कि ये it is a bridge between your past experiences and your future endeavours particularly जब आप फोकस कर रहे होते हैं आ, किसी एक यूनिवर्सिटी को चूज़ करते हुए, किसी एक प्रोग्राम को चूज़ करते हुए, तो ये आपका एक ब्रिज के तौर पे आ, काम देता है कि आपके पास एक्सपीरियंसेस क्या-क्या हैं, आपके पास एक्सपर्टीज़ क्या-क्या क्या है और फ्यूचर में आप क्या करना चाहते हैं, जो फ्यूचर में आपके गोल्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, आप वो किस तरह से अचीव करेंगे। आपने इसको पूरा एक ब्रिज बनाना होता है अपनी सारी चीज़ों का और वो आपने इसके अंदर लिखना होता है। फिर आ, अगर आप लोगों को जो है मेरी आवाज़ आ रही है, वालेकुम अस्सलाम, जो है मोहम्मद रियाज साहब हैं, कितनी पेजेस की होना चाहिए? जाते हैं, सारी चीज़ें इस पे जाते हैं। आप सबसे पहले ये करें कि जो लोग मुझे सुन रहे हैं वो थोड़ा सा आप जो है इसको शेयर कर देंगे अपनी वॉल्स के ऊपर, तो फिर जो है लोगों के तक ये आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा पहुंच सकेगी और जो है आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे आप कमेंट करते जाएं। मैं थोड़ी सी चीज़ें बता दूं कि इसके अंदर पहले हमें ज़रूरत क्या होती है, कौन कौन सी चीज़ों का होना ज़रूरी होता है statement of purpose के ऊपर। इसके ऊपर लेंथ के ऊपर भी जाते हैं, सारे आपके क्वेश्चन जितने भी होंगे आज के सेशन में हम उसको आंसर करने की कोशिश करेंगे। तो इसके अंदर जो चीज़ें होनी चाहिए वो ये, why do you want to do graduate studies? आप ग्रेजुएट स्टडीज़ करना क्यों चाहते हैं? मैं चंद क्वेश्चंस आपके ऊपर पोस्ट करूंगा, आपने उसको देखना है कि ये चीज़ें हमारे research sorry statement of purpose के अंदर हैं या नहीं है। और ये जितने क्वेश्चन मैं आपके ऊपर पोस्ट करूंगा इसके ऊपर आपने कोई लेंथी पैराग्राफ नहीं लिखने होते, आपने सेंटेंसेस के अंदर अपने अपने ये छोटे छोटे जो सेंटेंसेस होंगे ना उसके अंदर ये चीज़ें आपने इंक्लूड करनी होंगी अपनी statement of purpose के अंदर। Why do you want to do graduate studies? आपको ग्रेजुएट स्टडीज मास्टर्स कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? क्या आपके statement of purpose के अंदर इसका जवाब मौजूद है या नहीं मौजूद? तो ये जवाब आपने देना होगा कहीं ना कहीं अपने पूरे के पूरे statement of purpose के अंदर। फिर अगला सवाल जो मैं आपके ऊपर पोस्ट करूंगा वो ये है, why do you want to do this course? आप जो है ये कोर्स करना क्यों चाहते हैं? क्या आपके statement of purpose के अंदर इसका जवाब मौजूद है या नहीं है? आपने बताना होता है ना। मैं सारे इसके जवाबात के ऊपर भी मैं आऊंगा, हल्के हल्के जो है इसको डिस्कस करेंगे। What skills and knowledge do you hope to gain? आप ये कोर्स करने के बाद, ये पीएचडी प्रोग्राम करने के बाद, ये मास्टर्स प्रोग्राम करने के बाद जो ख़ास तौर पे रिसर्च बेस्ड होते हैं, आप क्या उम्मीद रखते हैं इस कोर्स से कि कौन से स्किल्स आप सीख सकेंगे? What do you want to do after you complete the program? Program complete करने के बाद आपके लॉन्ग टर्म गोल्स क्या हैं? अच्छा, ये जो चंद क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखे हैं इसके ऊपर मैं फिर से बताता चलूं, आपने कोई लंबे पैराग्राफ्स नहीं लिखने, आपने सिर्फ और सिर्फ जो है सेंटेंसेस के अंदर, हो सकता है कि एक ही सेंटेंस के अंदर आपके दो सवालों के आंसर आ रहे हो, सेंटेंस लंबा होगा। तो ये चीज़ें आपने why do you want to do graduate studies, आप ग्रेजुएट स्टडीज़ क्यों करना चाहते हैं? अपने दिमाग को पे थोड़ा सा जोर डालेंगे कि मैं यार पीएचडी कर रहा हूँ, पीएचडी करने से मुझे क्या फ़ायदा होगा, मैं मास्टर्स कर रहा हूँ, मुझे मास्टर्स करने से क्या फ़ायदा हो रहा है, क्यों मैं मास्टर्स करना चाह रहा हूँ। एक तो हम लोग जो लिख रहे होते हैं ना कि बस मुझे पढ़ाई करने का बहुत शौक है, ये ऐसा फ़िक्रा नहीं लिखना कि मैं बचपन से जो है बहुत पढ़ाकू था और ये चीज़ें मैंने लिखी हैं, ऐसी नहीं लिखनी। कोई साइंटिफिक चीज़, कोई मसला। अब ये इस सवाल का जवाब आता तब है जब आपके ज़हन में कोई मसला पेश आ जाता है कि या कोई मसला आप देख रहे होते हैं कि जिस चीज़ को उस दिन मैं एक पोस्ट पढ़ रहा था ना कि रिसर्च में पीएचडी के अंदर, मास्टर्स के अंदर आपने किसी चीज़ को मसला बनाना है और फिर पागलों की तरह उस मसले को हल करने के लिए लग जाना है कि छोटे-छोटे मसाइल बहुत सी ज़िंदगियों को अफेक्ट कर रहे होते हैं, छोटे-छोटे प्रॉब्लम सॉल्व करने होते हैं। रिसर्च इसी का नाम है। आपने उसके सोल्यूशन पेश करना होता है, उसके लिए कोई नई टेक्निक्स बनानी होती हैं, कोई नई आ, जो है आपने मेथडोलॉजी अप्लाई करके दूसरी मेथडोलॉजीज को कंपेयर करते हैं कि भाई दोनों में से कौन सी मेथडोलॉजी जो है वो बेहतर जा रही है, उसके रिजल्ट्स किस मेथडोलॉजी के ज़्यादा इफेक्टिव हैं। मैं साथ साथ क्वेश्चन भी देखता जाऊँ ताकि वो मेरे माइंड में आते भी जाएँ। तो आ, मैं क्वेश्चन आखिर पे लूँगा, पहले कंप्लीट कर लूँ सारी सारी चीज़ें। ये coverletter का भी क्वेश्चन आया हुआ है, तो सारी चीज़ें हम उस पर जाएंगे। फिर why do you want to do this course, आपने ये यूनिवर्सिटी के अंदर यही कोर्स क्यों ऑप्ट किया है? आप फॉर एग्जांपल एमआईटी के अंदर कोर्स कर रहे हैं, आप रोम यूनिवर्सिटी के अंदर आपने अप्लाई किया, आपने ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई किया, आपने इसी यूनिवर्सिटी के अंदर यही कोर्स क्यों अप्लाई किया है? इस कोर्स में कौन सी ऐसी खास बात थी जो दुनिया के बाकी कोर्सेज के अंदर नहीं थी? मैं अगर ये जवाब लिखूंगा कि this is one of the best university in the world and this course is like the top course in the world, तो nobody is going to give any kind of attention to this thing, this sentence. This sentence doesn't make any sense. ठीक है, पूरी दुनिया में आप अप्लाई कर रहे हैं, हो सकता है दुनिया में उस यूनिवर्सिटी की रैंकिंग हो 400, हो सकता है 500, तो वो जो पहले नंबर की यूनिवर्सिटी है, दूसरे नंबर की है, इस पहले 100 में जो है उसके अंदर भी तो ये कोर्सेज ऑफर हो रहे होंगे ना, कि ऐसा नहीं है कि कहीं पे नहीं ऑफर हो रहे। तो आपने इसका पार्टिकुलर जो है आपने जवाब देना होता है। आपने उसका तरीका क्या होता है कि यही यूनिवर्सिटी यही कोर्स क्यों सिलेक्ट किया है। आप हमेशा से ओपन करते हैं यूनिवर्सिटी की वेबसाइट, उस कोर्स की वेबसाइट, उसको आप स्टडी करते हैं। स्टडी करते हैं किस एंगल से स्टडी करना है। आपने ये देखना है कि इस प्रोग्राम के अंदर मेरी फील्ड के प्रोफेसर्स कितने हैं, क्योंकि आप एक ओपन पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं जब आपको कोई सुपरवाइजर अलॉट नहीं हो रहा, ठीक है। तो जब होता है तो फिर थोड़ी सी चीज़ें डिफरेंट होती हैं। तो आप ओपन पोजीशन खासतौर पर जिस तरह इटली के अंदर आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें आपको कोई सुपरवाइजर अलॉट नहीं है होना, तो वो आपसे पूछते हैं कि इस कोर्स के अंदर क्यों क्यों फिर आपने वो वहाँ पे जितने भी बंदे मौजूद हैं उनकी प्रोफाइल्स ओपन करें, वो देखें जो आपकी फील्ड से रेलेवेंट हैं, जिस पे आप काम करना चाह रहे हैं, उसको आपने स्टडी करना है। स्टडी करने के बाद आपको पता चलेगा कि वहाँ पे कितने प्रोजेक्ट्स उनके पास मौजूद हैं, कितनी लैब्स मौजूद हैं और उस पार्टिकुलर फील्ड की कितनी एक्सपर्टीज उनकी हैं, ठीक है। फिर आप यूनिवर्सिटी की बेसिस पे चले जाएंगे कि ये यूनिवर्सिटी क्यों, फिर आपने यूनिवर्सिटीज़ की फैसिलिटीज़ को देखना है कि वहाँ पे कितने पेटेंट्स आ रहे हैं, कितने बड़े प्रोजेक्ट्स यूनिवर्सिटी डील कर रही है और उनके स्टूडेंट्स जो हैं यहाँ से ग्रेजुएट होने के बाद कौन-कौन सी जगहों पे काम कर रहे हैं। तो ये आपने अपने जो statement of purpose होगा उसको इस तरह मोल्ड करके चीज़ों को इसके अंदर लिखना होता है। What skills and knowledge do you want, do you hope to gain, कि आप क्या इससे सीखेंगे। लेट सपोज आपने मास्टर्स के लिए अप्लाई किया, पीएचडी के लिए, कि आप इससे कौन सी चीज़ें अखज़ करना चाह रहे हैं, कौन सी चीज़ें आपके जहन में आती हैं कि यार भैया मुझे ये चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो आपने जो है जब आप एक्सप्लोर कर रहे होंगे यूनिवर्सिटी की वेबसाइट, जब आपको आपका अपना रिसर्च टॉपिक पता मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं श्योर होंगे क्योंकि लेट से वो प्रोफेसर चेंज भी कर सकता है, लेकिन कुछ तो पता होगा जिस प्रोफेसर के पास जाएंगे, जिस डिपार्टमेंट में जाएंगे, उस कोर्स की मेन हेडिंग्स तो आपको पता होंगी ना कि इस कोर्स में क्या क्या ज़्यादा सिखाया जाता है। फॉर एग्जांपल मैं कोर्स कर रहा हूँ अर्थक्वेक एंड एनवायरमेंटल हैजर्ड्स के ऊपर, तो मेरे जहन में ये चीज़ें दो आनी चाहिए कि जी इस कोर्स में ज़्यादा बात होगी अर्थक्वेक्स के ऊपर, अर्थक्वेक्स के क्या नुकसानात होते हैं, लोगों को किस तरह नुकसान पहुंच सकता है, उसके ऊपर लोगों को उस नुकसान से बचाने के लिए हम कौन सी स्टडीज़ कर सकते हैं, ठीक है, हैजर्ड असेसमेंट कर सकते हैं। और दूसरा एनवायरमेंटल हैजर्ड्स। अब earthquake hazards is relevant to geology, ठीक है, उसमें जियोलॉजी वाला अप्लाई कर सकता है, एनवायरमेंटल हैजर्ड से रेलेवेंट उसमें एनवायरमेंटल साइंसेज वाले भी आ सकते हैं, उसमें आप ओजोन के ऊपर काम कर सकते हैं, उसमें आप पोल्यूशन के ऊपर काम कर सकते हैं। तो आपकी आपकी फील्ड पता चल गई। अब आप इस फील्ड में रहते हुए जब आपको पता होगा कि मैंने इस पे काम करना है, तो वो आपकी स्किल्स ऑटोमेटिकली आपको पता होनी शुरू चली जाएंगी कि आपने अर्थक्वेक के ऊपर काम करना है तो आपने साइज्मिक हैजर्ड एनालिसिस करना है, आपने कोई जो है मॉडलिंग करनी है, स्ट्रक्चरल मॉडलिंग करनी है, फॉल्ट्स आइडेंटिफाई करने हैं अर्थक्वेक से, क्योंकि अर्थक्वेक जो है फॉल्ट से रेलेवेंट ही आएंगे ना, तो ब्लॉक्स होंगे, टेक्टोनिक प्लेट्स होंगी, ये सारी चीज़ें स्टडी करनी है। तो आपके माइंड में एक छोटा सा स्टोरी बिल्डअप होनी शुरू हो जाती है और आप बता सकते हैं कि जी मैं इस तरह की स्किल्स में ये अचीव करूंगा। हर हर किसी की फील्ड एक डिफरेंट है, मैं जो है एक जनरल बात कर रहा हूँ। फिर what do you want to do after complete the program, आप करेंगे क्या, ये भी जो आप चाहिए होता है उनका ना कि मैंने पीएचडी कर ली, मैंने मास्टर्स कर लिया, मास्टर्स इस फील्ड में करने के बाद आप अर्थक्वेक के ऊपर आपने पीएचडी कर ली, अर्थक्वेक हैजर्ड असेसमेंट आपने कर ली या साइज्मिक हैजर्ड असेसमेंट में आपने पीएचडी कर ली, तो इसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगी। आप जो है पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं तो पाकिस्तान क्या अर्थक्वेक प्रोन एरिया है या नहीं है, ये आप देखें। वाकई में पाकिस्तान अर्थक्वेक प्रोन एरिया है तो आप फिर उसके हिसाब से लिखेंगे कि यार भाई हमारे मुल्क के अंदर इस चीज़ की ज़रूरत है, इस रिसर्च के अंदर रिसर्च के मौजूद है, मैं उस पर रिसर्च करूंगा ताकि लोगों को फ़ायदा हो।
सके मुस्तकबिल के अंदर जो अर्थक्वेक्स अर्थक्वेक्स तो हम, हम रोक नहीं सकते कि दुनिया के अंदर सारी दुनिया की ताकतें मिल जाएं तो अर्थक्वेक को रोक नहीं सकते, लेकिन उसके नुकसान से बचा ज़रूर जा सकता है, उसके नुकसान को कम से कम किया जा सकता है, तो मैं उसके ऊपर काम करूंगा। तो इस तरह के लॉजिकल आंसर बनाने होते हैं। और ये चंद चीज़ें आपने, मैं और भी इसके ऊपर बात करेंगे और फर्दर सेशन में। आज जो है हम थोड़ा सा क्विकली गो थ्रू कर रहे हैं, तो मैं यहाँ तक थोड़े से क्वेश्चंस के जो है आंसर लेता हूँ जी। अमरा और उसके बाद है अस्सलाम वालेकुम, मैक्सिमम कितने पेजेस की होनी चाहिए? देखें, आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं जितने प्रिसाइज और कंसाइज रखेंगे आपको उतना ही फ़ायदा होगा। किसी के पास इतना टाइम नहीं होता कि तीन पेजेस का statement of purpose उठा के पढ़े, ठीक है ना। किसी के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो चार पेजेस का उठा के statement of purpose को जो है पढ़ना बैठेगा। आप कोशिश करें कि एक पेज के ऊपर रखें, बहुत हद हो जाए जब आपकी चीज़ें पूरी नहीं आ रही हो रही, फिर आप दूसरे पेज पे जाएं, वो भी कंप्लीट नहीं तो आप एक से दो पे जाएंगे, दूसरे पे भी ना जाने की कोशिश करें। अगर एक के ऊपर आप जो है सिमट सकते हैं, आपका काम सिमट सकता है, तो आप उसको कोशिश करें कि एक ही पेज के ऊपर आ जाएं। फिर जो है what is the difference between cover letter and statement of purpose. देखें, coverletter आप अप्लाई कर रहे हैं और आपने जो है अपनी उसमें हल्की सी चीज़ें लिखी, चीज़ें यही हो इसी तरह की होती हैं, लेकिन वो बहुत ब्रीफ होती हैं, एक पैराग्राफ के अंदर होगी, दो पैराग्राफ के अंदर वो coverletter. आप ये देखें कि coverletter आपके पास मांगा अक्सर जाता है जब आप जॉब रिलेटेड पोजीशंस के ऊपर अप्लाई करते हैं। जब आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपसे कोई statement of purpose नहीं मांगेगा। Statement of purpose आपकी यूनिवर्सिटी एकेडमिक रिलेटेड जॉब्स के लिए आप कर रहे हैं, लेकिन एकेडमिक रिलेटेड जॉब्स के लिए भी आपको coverletter मांगा जाता है। coverletter में आप ये बताते हैं कि आपको पोजीशंस कहाँ से पता चली, आपकी एक्सपर्टीज कितनी थी और आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं उनसे और आपके पास कौन से स्किल्स हैं। वो बिल्कुल ब्रीफ जो है एक डेढ़ पैराग्राफ के अंदर, मैक्सिमम दो पैराग्राफ के अंदर लिख के छोटी सी बात उनको आपने बता के सबमिट कर देना है। लेकिन जब आपसे वो coverletter मांगेंगे तो एक होता है motivational letter, वो डिफरेंट चीज़ है, coverletter मुख्तलिफ है। motivational letter में पूछते हैं कि आपको motivation किस चीज़ ने मोटिवेट किया आ, पढ़ने के लिए, इधर अप्लाई करने के लिए, तो वो आपने उसको उस तरह मोल्ड करना होता है। देखिए ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं यहाँ पे इनका आपस में बड़ा कनेक्शन होता है, लेकिन थोड़ी सी डिफ्रेंसिएशन होती है, तो आपने वो डिफ्रेंसिएशन जो है बाकायदा उसको रिटेन करना होता है। coverletter को motivational letter से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, motivational letter को statement of purpose से जो है वो डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। फिर एक और चीज, एक और चीज भी आती है, personal statement भी मांगते हैं। personal statement आपसे आपने ये देखना है कि वो किन चीजों पे मांगी जाती है, उसकी क्या डिफरेंसेस होते हैं, उस पर भी हम बात करेंगे कि personal statement और statement of purpose में क्या फ़र्क होता है। अगली चीज़ों पे जाते हैं कि अस्सलाम वालेकुम सर सर मुझे जी आई के में फुली फंडेड स्कॉलरशिप ऑफर हुई है एम एस कंप्यूटर साइंस के लिए और दूसरे साइड पर मुझे कोरिया से 80 परसेंट प्रोफेसर स्कॉलरशिप ऑफर हुआ है accommodation not included so which one I should select GK or Korea? देखिए ये आपके लाइफ गोल्स पे डिपेंड करता है। आ, आपने अगर मास्टर्स सॉरी बैचलर्स पाकिस्तान से किया है, मैं रिकमेंड ये करूँगा कि मास्टर्स के लिए आप हमेशा से बाहर जाएं और वहाँ पे जाके करें। आप ये देखें कि 80 परसेंट एक्सपेंसेस के बाद जो 20 परसेंट अमाउंट जो एक्सपेंसेस की आ रही है वो कितनी है, क्या वो एक्सपेंसेस आप जो हैं अफोर्ड कर सकते हैं कुछ पार्ट टाइम जॉब करके? अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन ये होगी कि आप जो है इस ऑप्शन को ऑप्ट करें, अगर वो बहुत ज़्यादा नहीं है। एक तो बहुत ज़्यादा है ना, लेकिन ये जो ट्वेंटी परसेंट है बाज़ औक़ात एक हज़ार डॉलर पर मंथ आपको पड़ जाए तो फिर तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, फिर तो मैं कभी रिकमेंड नहीं करूँगा। फिर मैं यही कहूँगा कि आप वेट करके कि फुली फंडेड पे जाएँ। अगर अगर ये इतने ज़्यादा नहीं है, एक सौ डॉलर दो सौ डॉलर तक मैक्सिमम बात चल रही है, तो वो आप जो है पार्ट टाइम जॉब्स करके जो है अर्न कर सकते हैं। अगर आप सीएस के अंदर हैं तो सीएस वाले तो फ्रीलांसिंग बहुत करते हैं, तो आप अर्न कर सकते हैं। तो आप जो है मैं आपको रिकमेंड ये करूँगा कि फिर उस तरफ जाएं अगर आपके एक्सपेंसेस मीट होने की पॉसिबिलिटी है आसानी से, तो नहीं तो फिर आप ये जीकी वाला ही ऑप्ट कर लें और साथ अप्लाई करते रहें। अच्छा, आगे थोड़ा सा चलेंगे ना, फिर इसमें हमसे आ, आ, पूछा जाता है, पूछना चाह रहे होते हैं बाज़ औक़ात कि आपके पास है क्या चीज़, पास्ट एक्सपीरियंसेस क्या हैं, कि what kind of experiences and how how much past experience do you have in that particular field. ये भी आपसे पूछा जाता है कि मतलब पूछने का मकसद ये है कि वो आपसे कोई सवाल नहीं पूछ रहा, लेकिन आप जब मेरे पास अप्लाई कर रहे हैं तो मैं ये देखना चाहूंगा कि भाई ये अर्थक्वेक हैजर्ड्स, एनवायरमेंटल हैजर्ड्स में अप्लाई करना चाह रहा है कि उसके पास अर्थक्वेक हैजर्ड असेसमेंट पे अगर वो अप्लाई करना चाह रहा है तो उसके कौन से स्किल्स इसके पास हैं, कौन से एक्सपीरियंस है इसके इसके पास कि ये अर्थक्वेक हैजर्ड असेसमेंट के ऊपर, अर्थक्वेक या एनवायरमेंटल हैजर्ड असेसमेंट के ऊपर ये काम करेगा, तो उसके पास कौन सी पैसे पहले ऐसे स्किल्स मौजूद हैं, ठीक है ना। और जो है आपके जो एक्सपीरियंसेस होते हैं वो आपने इसमें लाजमी मेंशन करने होते हैं। फिर जो है मैं फिर से बताता चलूँ कि आपने यही मुल्क क्यों सेलेक्ट किया, इसका पार्टिकुलर आंसर देना चाहिए। ये नहीं कि दुनिया के बेहतरीन मुल्कों में अब आप जो हैं अप्लाई कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं आपको स्पेन में बता देता हूँ कि स्पेन दुनिया के क्या बेहतरीन मुल्कों में से एक है, बेहतरीन नहीं कह सकते आप किसी को भी। तो स्पेन में आप किसी let's suppose Spain वाले हाइड्रोलॉजी के ऊपर ज़्यादा काम करते हैं और भी बहुत सी फील्ड्स पे काम करते हैं, लेकिन हाइड्रोलॉजी के ऊपर भी ज़्यादा काम करते हैं। तो अब आप हाइड्रोलॉजी के ऊपर बात करेंगे फॉर एग्जांपल, तो आप जो है कह सकते हैं कि भाई ये मैं इसलिए अप्लाई करना चाह रहा हूँ, इसलिए मैंने सेलेक्ट किया है कि यहाँ पे इनके पास प्रोजेक्ट्स बहुत होते हैं, इनकी रिसर्च जो है हाइड्रोलॉजी के अंदर बहुत ज़्यादा है, ये मल्टीपल मॉडल्स के ऊपर काम करते हैं, जिसकी वजह से मुझे ये motivation मिली कि यहाँ पे मैं अपना फ्यूचर स्टडीज़ जो है कंटिन्यू कर सकूँ। अब आप जो है ऐसे मुल्क में अप्लाई करें जहाँ पे वो आ, अब जिसकी और भी जो आप कह सकते हैं कि डिमांड होती है या एक्सपर्टीज दूसरे मुल्कों में बहुत होती है तो फिर आपने अपने आंसर को उस तरह से मोल्ड करना होता है। अपने आपका और अपने प्रोग्राम का कनेक्शन आपने लाजमी बनाना है कि मैं इस प्रोग्राम के लिए क्यों सूटेबल हूँ या जो मेरे रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स हैं तो ये प्रोग्राम मेरे लिए क्यों सूटेबल है। ये जब इस सवाल का जवाब मैं आपसे चाहूँगा, फॉर एग्जांपल मैंने एक पोजीशन अनाउंस की है, अनाउंस करने के बाद मैं अब आपके सामने नहीं हूँ, आप मेरे सामने नहीं हो, तो मैं आपके बारे में ये चीज़ें जानना चाहता हूँ कि हाँ भाई ये X Y Z for example Abdullah है, अहमद है, अली ने अप्लाई किया है मेरे पास, तो अब्दुल्ला, अहमद और अली, मैंने इनके अंदर कौन सी चीज़ें देखनी है, वो सवालात के जवाब जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि ये सवालात जो मैं आपके ऊपर पोस्ट कर रहा हूँ, ये क्वेश्चन मैं आपके ऊपर पोस्ट कर रहा हूँ, इसके आंसर इसके अंदर मौजूद होंगे, तो फिर आपका आपकी statement of purpose जो है वो कंप्लीट होती है। अपनी जो है इसमें चंद गलतियाँ जो आ, होती हैं उसके ऊपर भी हम बात करते हैं। हाँ, इसमें एक गलती हमसे ये होती है कि हम जो है जो जो बड़ी गलती हमारे पास आ जाती है वो ये होती है कि हम जो है बड़ी मुश्किल इंग्लिश ढूँढने की कोशिश करते हैं, बड़े मुश्किल अल्फाज ढूँढने की कोशिश करते हैं ताकि हम उनको इम्प्रेस कर सकें। ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों? क्यों? फॉर एग्जांपल आप इटली के अंदर अप्लाई कर रहे हैं, आप स्पेन के अंदर अप्लाई कर रहे हैं, आप जर्मनी के अंदर अप्लाई कर रहे हैं, आप ऐसे मुल्क में अप्लाई कर रहे हैं जिनकी ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश नहीं है या जिनकी मदर टंग इंग्लिश नहीं है, जिनकी नेटिव लैंग्वेज इंग्लिश नहीं है, तो आप ये लाजमी एक्सपेक्ट करें कि वो नेटिव स्पीकर्स नहीं है, तो हो सकता है कि उनको इस चीज़ें का पढ़ने के अंदर, समझने के अंदर थोड़े से मसाइल पेश आएंगे, जिसकी वजह से फिर जो है आप जो है प्लेन इंग्लिश बिल्कुल बेसिक जो देखें अपना मसला समझाना है, जिसको अपना मसला समझाना आ जाता है तो वही कामयाब हो जाता है। तो आप अपना जो है मसला उनको बड़ी आसानी से समझा सकेंगे, बिल्कुल आपने प्लेन इंग्लिश यूज़ करनी होती है। फिर जो है मैंने ये किया, मैंने वो किया, इस आई को यूज़ करने के वर्ड को भी उसके अंदर आपने कम करना होता है, ठीक है। उसमें आप अपने ये सारी चीज़ें इंक्लूड करनी होती है। तो होपफुली जो है कुछ पोर्शन जो है statement of purpose का आज हमने डिस्कस किया है और काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन जो तीन चार मुझे अभी सुन रहे थे उनके मैंने आंसर करने की भी कोशिश की है। जो अभी सुन रहे हैं वो उनके दिमाग में कोई और क्वेश्चन भी आता है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं उसको आंसर करने की कोशिश करूंगा इंशाल्लाह से। और जो है आम, कुछ टिप्स जो होती हैं कि जैसे avoid over using I I को यूज़ करना नहीं है don't use slang short forms जो है छोटे छोटे अल्फाज जो है स्लैंग्स नहीं यूज़ करनी शॉर्ट फॉर्म्स वर्ड्स की नहीं यूज़ करते होते। Follow the limits of SOP हाँ ये बहुत बड़ा है। लेट्स से आपको वो कहते हैं कि आपने हमें SOP देना है वन थाउज़ेंड वर्ड्स का। तो हम ये समझ रहे होते हैं कि ज़्यादा अल्फाज लिखेंगे ना तो हमेशा हमारे लिए अच्छे होते हैं। ऐसा नहीं होता। तो आपने उसकी लिमिट को फॉलो करना है। आपने अगर 1000 से 1005 पे चले गए 1010 पे चले गए 1100 पे चले जाते हैं, कुछ 1200 पे चले जाते हैं तो ये नेगेटिव जाएगा आपके लिए। एक हज़ार वर्ड काउंट है, आप उसको रखें 990 के ऊपर 995 के ऊपर आप आपकी चीज़ें जो है उसके अंदर सिमट के आ जानी चाहिए। Personal statements keep your personal information to a certain limit. देखें, बाज़ लोग जो हैं अपनी चीज़ें अपने आप को फिर से जो चीज़ें सीवी के अंदर मौजूद होती हैं वो यहाँ पे लिखना शुरू कर देते हैं। ये आपकी सीवी नहीं है कि मैंने इतनी डिग्री की, मैंने इतना जीपीए आया और जो है मैंने ये ये कोर्सेज पढ़े हुए हैं। ये चीज़ आपने नहीं लिखनी। कहीं पे कुछ लिखना है कोर्स के हवाले से तो वो एक छोटा सा सेंटेंस होगा बताने के लिए, किसी स्किल को एक्सप्लेन करने के लिए और यूज़ किया जा सकता है, लेकिन अपनी जो चीज़ें सीवी के अंदर है वो इसके अंदर नहीं होनी चाहिए। ये आपका statement of purpose है। और अप्लाई करने से पहले, लिखने से पहले आ, आपको कहते हैं ना होमवर्क होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि आप क्या अप्लाई कर रहे हैं, क्यों अप्लाई कर रहे हैं, किधर अप्लाई कर रहे हैं और आपके पास कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो वो सारी चीज़ें आपने इसके अंदर लिखनी है। ये थोड़े से प्रो टिप्स आपसे इसको कह दें। सर coverletter पे थोड़ा सा ब्रीफ करें प्लीज़ और सीवी पे। coverletter और सीवी के ऊपर हम एक्स्ट्रा से इंशाल्लाह सेशन रखेंगे। तो coverletter और सीवी का क्वेश्चन है तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं। आज का सेशन जो पार्टिकुलरली जिस पे हमने बात करनी है वो थी statement of purpose के ऊपर, जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं कि ये छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखते हैं तो फिर जो है हमें उसका फ़ायदा होता है, फिर हमारी सिलेक्शन के चांसेस। जब तक ये सवालात जवाबात नहीं होंगे उसके अंदर, इन सवालात के जवाबात आपके statement of purpose के अंदर नहीं होंगे ना, तो फिर जो रिव्यूअर होता है वो उसको इतनी अहमियत नहीं देता। आपको सीवी के ऊपर देखें, हाँ, सीवी के ऊपर मैं छोटी सी एक चीज़ बता दूं, अपडेटेड सीवी हमेशा भेजा करें। आ, कल भी मुझे किसी ने सीवी भेजी थी, तो अब वो उसने मुझे बहुत पुरानी सीवी भेजी थी, उससे पहली सीवी जो उसने मुझे भेजी वो नहीं थी, और उसका बाद का वर्जन उसने भेजा, उसने जल्दी में कहीं भेजा या जिस तरह भी भेजा, वो उसने पुरानी सीवी उठा के भेज दी। अब वो इतना लाइक पुराना वर्जन था कि उसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कोई डालता ही नहीं है सीवी के अंदर, वो चीज़ें मौजूद होती हैं। तो हमेशा जल्दी में काम करने की कोशिश ना करें कि ये आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं सबमिट हो रहे होते हैं तो इसके ऊपर आपकी सिलेक्शन होनी होती है, इसके ऊपर आपका कैरियर डिपेंड कर रहा है, तो आपने जल्दी में काम नहीं करना। सीवी के अंदर देखें, एक चीज़ का लाजमी ख्याल रखें, सीवी के अंदर चीज़ें ब्रीफ रखनी चाहिए, सारी चीज़ें इंक्लूड करनी चाहिए। और आपकी एजुकेशन, आपके एक्सपीरियंसेस, आपका स्किल सेट। सीवी के अंदर एक गलती हम लोग कर रहे होते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हम डाल दिया, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ये बेसिक स्किल्स हैं, ये यूनिवर्सल स्किल्स बन गए, हर किसी को आते हैं, आने चाहिए, ठीक है ना। तो हम कोई भी आप अलहदा नहीं हो सकते सीवी के अंदर कि मेरे पास मुझे माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट आता है और दूसरे को नहीं आता होगा। ऐसा तो नहीं है कि वो पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहा है उसको पावर पॉइंट नहीं आएगा। तो गूगल ड्राइव का लोगों ने लिखा होता है और जो है इस तरह की वन ड्राइव का लिखा होता है कि जी मुझे ये चीज़ें ऑपरेट करनी आती है। नहीं, these are not the skills, ये कोई टेक्निकल स्किल्स या कंप्यूटर स्किल्स नहीं है जो आप सीवी के अंदर मेंशन कर सकें। एक डिटेल मैं सेशन कोशिश करूंगा आइंदा आने वाले दिनों में सीवी के ऊपर रख लूँ, फिर भी जिसका कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन है तो वो क्विक वे में मैं आंसर कर दूंगा, आप मुझे डीएम कर देंगे। आज के सेशन को क्लोज करेंगे, जाने से पहले जो है आप जो है इसको लाजमी शेयर कर दीजिएगा अपने उसके ऊपर, वॉल्स के ऊपर, ताकि जो है लोग सीख सकें। उससे ये होता है कि जो बहुत ज़्यादा फ्लक्स मेरे पास इनबॉक्स में आ रहा होता है तो वो वहीं पे वो अगर सुन लेंगे ना तो उनके उनके सवालात के जवाब मिल जाएंगे। मिलेंगे अगले सेशन में, आज के सेशन को कंक्लूड करते हैं। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।